नमस्कार, Apka Akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। जिस तरह से एक तथाकथित किसान आंदोलन हुआ था और उस आंदोलन का मकसद किसानों के हित से कोई कोई दूर दूर तक उसका लेना देना नहीं था। उसका तीन जो कृषि कानून जिनके विरोध में आंदोलन हुआ था, उन कानूनों से कोई लेना देना नहीं था। उन कानूनों से कृषि जगत का, किसानों का फ़ायदा ही होने वाला था, कोई नुकसान नहीं होने वाला था। लेकिन एक नैरेटिव बनाया गया कि ये किसान विरोधी कानून है और उसमें देश और देश के बाहर की टूल किट शामिल शामिल हो गई, देश की बाहर की ताकतें शामिल हो गई उस आंदोलन को हवा देने में। और उस आंदोलन के जरिए एक हवा बनाने की कोशिश की गई 2022 के विधानसभा चुनावों से पहले। 2022 में विधानसभा चुनाव होने वाले थे, सबसे बड़ा प्रदेश देश का जो है उत्तर प्रदेश, वहाँ पर कि उत्तर प्रदेश में अगर जो है सत्ता परिवर्तन कर लेते हैं तो उससे मोदी कमज़ोर हो जाएंगे। मोदी कमज़ोर हो जाएंगे तो उनको 2024 में हटाना आसान हो जाएगा और 2022 से 2024 के बीच में उनको, उनके लिए सरकार चलाना मुश्किल हो जाएगा। उनकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर की योजनाएं हैं, दूसरी देश को लेकर जो विकास की योजनाएं हैं, वो सब ठप हो जाएंगी। तो कुल मिलाकर निशाना था नरेंद्र मोदी का सुशासन कि किस तरह से इस पर ब्रेक लगाया जाए। किसान आंदोलन का मकसद सिर्फ यही था, उसमें किसानों के हित के लिए कोई बात नहीं थी। इसी तरह से एक दूसरा आंदोलन शुरू हुआ, जब वो फेल हो गया 2022 में बीजेपी दो तिहाई बहुमत से जीत गई, तो वो वो जो उन लोगों ने चलाया था उन लोगों से रहा नहीं गया, आखिर बात बाहर आ ही गई। बोले कि हम तो अखिलेश यादव के लिए पिच तैयार कर रहे थे, अब वो बैटिंग नहीं कर पाए तो हम क्या करें। तो आप इससे समझिए कि उस आंदोलन का मकसद शुद्ध रूप से राजनीतिक था, उसका किसानों से और देश की कृषि व्यवस्था से कोई लेना देना नहीं था। तो दूसरा आंदोलन चलाया गया पहलवानों का, कि महिला पहलवानों का उत्पीड़न हो रहा है। निशाना सामने दिखाया गया बृजभूषण शरण सिंह, जो भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं, लेकिन बृजभूषण शरण सिंह से कोई लेना देना नहीं था। जैसे उन कृषि कानूनों के विरोध का किसानों से कोई लेना देना नहीं था, वैसे ही इस आंदोलन का बृजभूषण शरण सिंह से कोई लेना देना नहीं था। निशाने पर थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।
निशाना था हरियाणा को लेकर। उस समय उत्तर प्रदेश था, इस बार हरियाणा था कि हरियाणा के जाटों को प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ खड़ा किया जाए कि देखिए महिला पहलवानों का उत्पीड़न हो रहा है और ये सरकार कुछ नहीं कर रही है। आप जरा ये जो आंदोलन कर रहे थे इन इन पर और इनकी मांगों पर गौर कीजिए, आपको पूरी योजना, पूरा षड्यंत्र बिल्कुल साफ साफ नज़र आएगा। बजरंग पूनिया जो अंतर्राष्ट्रीय पहलवान हैं, वो भाग रहे हैं ट्रायल से, सीधे एंट्री चाहिए थी। उनकी साली vinesh_phogat और साक्षी मलिक, ये ये दो महिला पहलवान हैं जो आंदोलन कर रही हैं। देश में सारी महिला पहलवानों के खिलाफ उत्पीड़न हो रहा है, यौन उत्पीड़न हो रहा है और सिर्फ दो पहलवान जो बजरंग पुनिया के रिश्तेदार हैं वो आंदोलन कर रहे हैं और कोई नहीं। ये भी चलिए मान लेते हैं कि भाई सबकी हिम्मत नहीं हुई सामने आने की, सब नहीं बोल पाए, ये दो ये दो लोग बोलने को तैयार हुए तो इसमें इसमें तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन इनकी मांग देखिए, कोई भी इस तरह की घटना हो होती है तो उसका पहला काम क्या होता है? सबसे पहले पहला दायित्व जो होता है वो जो भी शिकायत करता है उसका पुलिस में जाकर एफआईआर लिखाना। इतने महीने हो गए, आप बताइए कि कोई एफआईआर लिखाई गई क्या? इन लोगों ने एफआईआर क्यों नहीं लिखाई? किस वजह से पुलिस के पास नहीं गए? और मांग क्या कि दिल्ली पुलिस इसकी जांच नहीं करेगी? घटना दिल्ली की है, रेसलिंग फेडरेशन का मुख्यालय दिल्ली में है, यहाँ पर आरोप लग रहा है बृजभूषण शरण सिंह जो है सांसद हैं, वो दिल्ली में रहते हैं। यहाँ पर एफआईआर नहीं लिखवाकर आप कहीं और लिखवाते, आप हरियाणा में एफआईआर लिखवाते, आ, आप उत्तर प्रदेश में कहीं लिखवाते, देश के किसी और प्रदेश में लिखवाते, तब भी बात समझ में आती कि भाई चलिए आप जो है आपको दिल्ली पुलिस पर भरोसा नहीं था तो आपको सुप्रीम कोर्ट पर भी भरोसा नहीं था। मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया, सुप्रीम कोर्ट से भी आपको कोई राहत, कोई मदद नहीं मिली। तो आपने पहली बात तो एफआईआर नहीं करवाई। आप मांग क्या कर रहे थे कि हम एफआईआर नहीं करवाएंगे, हम शिकायत नहीं करेंगे। किन महिला पहलवानों का उत्पीड़न हुआ उनकी कोई गवाही, उनके उनका कोई बयान नहीं होगा, बस आप बृजभूषण शरण सिंह को सजा दे दीजिए, जेल भेज दीजिए। मतलब आपने दुनिया में कहीं ऐसा सुना है? देश में कानून है, संविधान है, कोई अगर दोषी है, किसी जज के सामने भी अगर हत्या हो जाए तो हत्यारे पर मुकदमा चलेगा, उसकी गवाही और उसके प्रमाण देने पड़ेंगे, तब उसको सज़ा मिलेगी। यहाँ कोई प्रमाण नहीं, कोई गवाही नहीं, और कहा जा रहा था कि सज़ा दे दीजिए।
बस एक ही मांग थी कि बृजभूषण शरण सिंह को सजा दे दीजिए। तो बृजभूषण शरण सिंह को जो है वो रेसलिंग फेडरेशन से सरकार ने हटा दिया, लेकिन मामला तब भी शांत नहीं हुआ। फिर अभी चुनाव हुआ, अदालत के निर्देशन में चुनाव हुआ, निष्पक्ष चुनाव हुआ। उसमें जो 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 व्यक्ति जीता, संजय सिंह जो जीते, वो बृजभूषण शरण सिंह के करीबी हैं। ये उनका अपराध बन गया, उनके खिलाफ मोर्चा खोल दिया गया कि ये एक तरह से तो बृजभूषण शरण सिंह का ही कब्जा है। दरअसल ये लड़ाई शुरू कैसे हुई? ये लड़ाई शुरू हुई है हरियाणा और उत्तर प्रदेश की। हरियाणा में रेसलिंग फेडरेशन पर हरियाणा का कब्जा बना रहे, उत्तर प्रदेश का प्रभाव न रहे, इससे लड़ाई शुरू हुई। और ये लड़ाई शुरू कराई दीपेंद्र सिंह हुड्डा, जो कांग्रेस के नेता हैं, सांसद रह चुके हैं और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बेटे हैं। वहाँ से ये फेडरेशन में कब्जे की लड़ाई से मामला शुरू हुआ और इसको मोड़ दिया गया। राजनीतिक कुछ राजनीतिक लोगों को जो मोदी विरोधी हैं उनको इसमें अवसर नज़र आया कि हरियाणा को के जाटों का और उससे उसके जरिए दूसरे प्रदेशों के जाटों को मोदी और बीजेपी के खिलाफ खड़ा किया जा सके। ये मुद्दा बनाने की कोशिश हुई, ये टूल किट काम करने लगी। इसमें मीडिया कूदा। मीडिया को जाहिर है कि महिला पहलवानों का पक्ष लेना था, बड़ी अच्छी बात है। महिला पहलवानों के साथ या किसी के साथ कोई भी अत्याचार हो, मीडिया उसके साथ खड़ा हो, ये बहुत अच्छी बात है, स्वागत योग्य है। लेकिन मीडिया का ये भी दायित्व है कि वो तथ्यों पर भी गौर करे कि सच्चाई क्या है। आप इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी नहीं हैं, लेकिन आप मोटे तौर पर तथ्यों की जांच परख तो कर सकते हैं। पहला सवाल, मीडिया में कोई भी खबर आने के लिए अगर कोई आता है अखबार वाले के पास, टीवी वाले के पास, रिपोर्टर के पास आता है अपनी शिकायत लेकर, तो पहला सवाल जो रिपोर्टर पूछता है वो कि आपने एफआईआर कराई है, एफआईआर कराई है तो उसकी कॉपी दे दीजिए, उसके आधार पर खबर बन जाएगी। यहाँ कोई एफआईआर नहीं हुई। यहाँ मीडिया में दिए गए बयान के आधार पर एक व्यक्ति को सज़ा दिलाने की बात हो रही थी। और जब ये ये कांड हुआ संसद का, कल्याण बनर्जी जो टीएमसी के सांसद हैं, उन्होंने उपराष्ट्रपति का और राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ का मजाक उड़ाया और ये लगा कि मामला उल्टा हो रहा है, जाटों की सहानुभूति भाजपा के साथ हो जाएगी। तब ये मामला फिर से उठाया गया संजय सिंह की जीत का। एक बार, सिर्फ एक बार किया मोदी ने और इस पूरी टूल किट को ध्वस्त कर दिया। ये जो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का चुनाव हुआ था, उस चुनाव के बाद जो फैसले लिए गए, संजय सिंह और उनके साथी पदाधिकारियों के, उन सबको रद्द कर दिया गया और इस इस फेडरेशन को जो है एक तरह से निरस्त कर दिया गया, निष्प्रभावी कर दिया गया और कहा गया कि ओलंपिक एसोसिएशन जो है वो एडहॉक एक कमेटी बनाएगा, उसकी देखरेख में कामकाज होगा और फिर से चुनाव होगा। अब आप देखिए, इन पहलवानों ने इन पहलवानों की नज़र में सरकार दोषी है माना जा सकता है, पार्टी दोषी है माना जा सकता है। भाजपा के सांसद बृजभूषण शरण सिंह जो फेडरेशन के सर्वेसर्वा थे वो दोषी हैं, ये भी मैं मानने को तैयार हूं। लेकिन इन लोगों ने अपने से भी कई गुना कद में बड़े और पद और प्रतिष्ठा में बड़ी पीटी उषा की प्रतिष्ठा का भी ध्यान नहीं रखा। सरकार ने पीटी उषा की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई थी, उस कमेटी की रिपोर्ट को इन लोगों ने खारिज कर दिया क्योंकि इनके पक्ष में नहीं थी। मतलब अगर पीटी उषा की कमेटी जांच कर रही है तो जांच रिपोर्ट ऐसी आनी चाहिए जो सरकार के खिलाफ हो और इन आरोप लगाने वालों के पक्ष में हो तो वो सही है, वरना पीटी उषा भी सर, सरकार की एजेंट है। ये है सोच, ये है इन लो, इन लोगों का रवैया, ये ये है इन लोगों का षड्यंत्र। एक षड्यंत्र रचा गया और जैसे ही Sanjay singh का चुनाव हुआ वैसे ही फिर से मुद्दा खड़ा किया गया और हरियाणा के जाटों में एक मैसेज देने की कोशिश हुई, उनको उनको जो है भड़काने की कोशिश हुई कि ये सरकार और भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जाटों के खिलाफ हैं, जाटों की बेटियों के सम्मान की रक्षा नहीं कर रहे हैं, नारा देते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का, लेकिन बेटियों के सम्मान की रक्षा नहीं करते। सरकार ने एक बार में सब खत्म कर दिया, उस पूरे फेडरेशन की जो कमेटी थी उसी को भंग कर दिया। अब इनके पास तो कोई जवाब बचा नहीं है। बजरंग पुनिया पद्मश्री मिला हुआ है, सड़क पर पद्मश्री रखकर आ गए। सवाल यह है कि पद्मश्री लौटाने आप प्रधानमंत्री के यहाँ क्यों गए थे? राष्ट्रपति ने दिया था, लेकिन ये बात उतनी महत्वपूर्ण नहीं है। उससे महत्वपूर्ण है कि ये राष्ट्रीय सम्मान है, उस राष्ट्रीय सम्मान का आपने अपमान किया है। ऐसे लोगों पर आजीवन प्रतिबंध लगना चाहिए कि उनको कोई राष्ट्रीय सम्मान भविष्य में कभी न मिले। जो मिला है वो वापस ले लिया जाए, उनसे न केवल राष्ट्रीय सम्मान वापस लिया जाए बल्कि इसकी वजह से उनको जो आर्थिक सहायता मिली है वो भी वापस ली जानी चाहिए और इनके खिलाफ केस दर्ज होना चाहिए। राष्ट्रीय प्रतीकों का, राष्ट्रीय जो सम्मान है उसका अपमान करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है, वरना राष्ट्रीय सम्मान का इसी तरह से मजाक बनता रहेगा, इसी तरह से उपहास होता रहेगा, इसी तरह से उसका अपमान होता रहेगा। तो ये bajrang punia, vinesh_phogat और sakshi malik, ये तीन लोग उस टूल किट के हिस्से थे जो राजनीतिक रूप से भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ इस्तेमाल किया जाने वाला था।
और इस बात को समझने में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ज़्यादा देर लगी नहीं। उनको मालूम था कि जब तक निशाना लगाने के लिए बृजभूषण शरण सिंह सामने होंगे तब तक ये खेल चलता रहेगा। तो बृजभूषण शरण सिंह को बुलाया गया और उनसे फिर बयान दिलवाया गया कि उनका कुश्ती की राजनीति से कोई लेना देना नहीं, कुश्ती संघ से उन्होंने पूरी तरह से अपना नाता तोड़ लिया है। अब क्या करें? अब तो वो वो कंधा ही नहीं रहा जिस पर रखकर प्रधानमंत्री पर बंदूक चला रहे थे, तो वो कंधा चला गया तो इनके सामने कोई कोई रास्ता नहीं रह गया। वो मामला पूरा पूरा जो मुद्दा बना, जो प्याले में तूफान उठाने की कोशिश हो रही थी, वो सब मामला ध्वस्त हो गया। वो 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 पूरा नैरेटिव जो है वो उठने से पहले, खड़े होने से पहले ही बैठ गया। तो इस इस तरह के मुद्दे, इस तरह के नैरेटिव आपको 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले कई दिखाई देंगे और और इस तरह की कोशिशें कई तरह से होती रहेंगी देश के अलग-अलग हिस्सों से, अलग-अलग संस्थाओं और लोगों के जरिए। ये ये बताने, ये जताने की कोशिश होगी कि किस तरह से ये सरकार अत्याचार कर रही है, किस तरह से ये सरकार कभी महिलाओं के विरोध में बताया जाएगा, कभी किसानों के विरोध में, कभी मजदूरों के विरोध में। इस तरह के नैरेटिव बनाने की, फर्जी नैरेटिव बनाने की कोशिशें मई 2024 तक जारी रहेंगी, लेकिन इसी तरह से ये ध्वस्त होती रहेंगी जिस तरह से अतीत में हुई हैं। तो ये बात जो जो इस तरह का नैरेटिव बनाने वाले हैं उनको समझ में आ जानी चाहिए कि ये चलने वाला नहीं है। चलने वाला इसलिए नहीं है कि लोगों में आप पर विश्वास नहीं है, भरोसा नहीं है, आपकी साख नहीं है। लोगों को पता चल जाता है कि आपकी नीयत क्या है, आपकी नीयत में खोट है, ये लोगों को नज़र आ जाता है, इसलिए आपकी बात का असर नहीं होता है। बार बार ऐसा हो रहा है फिर भी आप ऐसा कर रहे हैं, इसका मतलब आपकी बदनीयती का स्तर बहुत ऊंचा है। आपकी बदनीयती के पीछे और भी शक्तियां हैं जो आपको रुकने नहीं दे रही हैं, जो आपको गलती से सबक सीखने नहीं दे रही हैं। लेकिन गलती हो तब तो सबक सीखे। जब जानबूझकर षड्यंत्र किया जा रहा हो तो षड्यंत्र से तो कोई सबक सीखता नहीं। तो वही हाल इन लोगों का है। वो चाहे किसान आंदोलन, तथाकथित किसान आंदोलन हो, चाहे महिला पहलवानों का आंदोलन हो, ये दरअसल एक राजनीतिक चाल थी जिसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके साथियों ने पूरी तरह से विफल कर दिया है। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।